अस्सलाम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो आई है जी basic homemade Garam Masala की रेसिपी जो कि बिया अकरम ने फरमाइश की है। यहाँ पे टू टेबल स्पून ज़ीरा था, टू टेबल स्पून सूखा धनिया, वन पीस बड़ा था दालचीनी का, one teaspoon black pepper, half teaspoon लौंग, तीन जो थी बड़ी इलायची, आठ छोटी इलायची और जवत्री का इतना सा पीस। तो ये क्या करेंगे हम सबसे पहले इसको जो पैन रखा हुआ है इसको हम गर्म करेंगे। सूखा धनिया और ज़ीरा जो है इसको हमने अलग से रोस्ट करना है। तो मैं ये जो गरम मसाले हैं या जो भी मसाले हैं घर में जो हांडियों में जाते हैं, सूखा धनिया हो गया, ज़ीरा हो गया, जैसे टिक्कियों में जाना है तो इसको मैं भून के ही बनाती हूँ। तो ये देखें इसका कलर चेंज हो गया, खुशबू इसकी आने लग गई। तो हमने इसको अलग से प्लेट में निकाल लेना है, छोटी वाली में। तो इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसके बाद जो मैंने साबुत मसाले आपको बताए थे वो हमने सारे इकट्ठे ही इसके अंदर डालने हैं। और ये बेसिक वाला मैं आपको बता रही हूँ, मैं दो डिफरेंट तरीके से बनाती हूँ। जो मेरा बिरयानी का मसाला है वो अलग है और जो पुलाव का मसाला है वो अलग है। तो ये बेसिक है, जैसे आप मटर पुलाव में बना लें, पुलाव में भी डाल सकते हैं, दाल में भी डाल सकते हैं, किसी भी आ, मतलब कि मुर्गी के सालन में, बकरे के सालन में, जिसे मर्ज़ी सालन च पा दी ठीक है। <laughs> और ये है बेसिक वाला। और इसको बस थोड़ा सा भूनेंगे, जैसे ही इसमें से धुआं निकले और खुशबू आने लग जाए आपने इसको निकाल लेना है। इनको बहुत ज़्यादा नहीं भूनते क्योंकि जो मसालों के अंदर का ऑयल होता है ना वो जल जाते हैं और फिर इसका टेस्ट बहुत गंदा आता है। और हमेशा इसको हल्की हीट पे आपने बनाना है, बहुत ज़्यादा पाम्बड़ नहीं बालना इसके नीचे। तो जब ये मसाले ठंडे हो जाएं तो सबसे पहले हम अलग से सूखा धनिया और ज़ीरा जो है उसको हमने ग्राइंड करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पीसना नहीं है। मुझे ये मसाला चाहिए होता है, जैसे मैं कहती हूँ ना, Ghar ka dadar kiya huwa Garam Masala, तो मुझे ना ये थोड़ा खड़ा रखना होता है मसाला। तो आप देखें मैंने कितना किसको हल्का सा बस किया, सूखा धनिया और ज़ीरा, बहुत ज़्यादा मैंने पाउडर नहीं उसका बनाया। इसको हम पहले डाल देंगे छोटी वाली प्लेट में, पिर्च कहते हैं वैसे इसको, है ना। और फिर बाकी के इकट्ठे मसाले जो हैं वो सारे इसके अंदर डाल के तो इनको भी हमने ग्राइंड करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना, बस जितने में आपको लगे कि हाँ बहुत ज़्यादा वो पाउडर पाउडर ना हो, वरना उसका तो मज़ा ही नहीं आता। मसाला थोड़ा हांडी के अंदर खड़ा खड़ा नज़र आना चाहिए। तो ये देखें इतना सा मैंने ये निकाला है। तो ये आप लोगों के लिए बनाया था कि बड़ी फरमाइश आ रही थी गरम मसाले की, गरम मसाला हमें जी रमज़ान से पहले दे दें, तो लो आ गया जी। तो ये सारा फिर आपने इकट्ठा कर देना है, इसको मिक्स करना है। कोई सा भी आप एयर टाइट जो है कंटेनर लें, एयर टाइट जार कोई सा भी हो, या जैसे कई दफ़ा होता है घर में कोई हनी की बोतल, या जैसे मेरे पास ये डोरिटोस की थी तो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करके मैं रख दूँगी। यूज़ करने के बाद इसको फ़ौरन बंद करना है, वरना इसकी सारी खुशबू निकल जाएगी। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह, बताइएगा रेसिपी कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।